हलो बडीज, आज की इस वीडियो में कॉर्डेटा के करेक्रिक्रिस्टिक की बात करेंगे कॉर्डेटा में एक तो नरो कॉर्ड आपको मिलेगा दूसरा नोटो कॉर्ड होगा, गिल सिलिट होंगी और पोस्टनल टेल पाई जाएंगी अब यह जो टेबल दी गई बहुत बहुत इंपॉर्टन है, देखे धियान से कॉर्डेट में नोटो कॉर्ड प्रिजन्ट है, नॉन कॉर्डेट में नोटो कॉर्ड अपसेंट है Chaudate की बात करें तो यहां पर Phanonics Perforated by Gilsilid जबकि Non Chaudate में Gilsilid Absent है इसके लावा Chaudate में Post-Tenal Tail Present है और Non Chaudate में Absent तो तीन चीज़ें आपको एक जगा Present दिखाई दे रहे हैं दूसरी जगे Absent आपको दिखाई दे रहे हैं हाँ पर Heart Dorsal होगा अगर Present होगा तो एकदम उल्टा करना है जहाँ CNS Dorsal है वहाँ Heart Ventral है और जहाँ CNS Dorsal वहाँ Heart Dorsal है प्लांट की बात करें तो हैपलोइड और डिपलोइड दोनों से डिवाइड कर सकती माइटोसिस से और इसलिए प्लांट में दो तरही की बोडी डेवलप होती गेमिटोफाइट और स्पोरोफाइट अब अगर हम हैपलोंटिक पैटर्न की बात करें बच्चों तो हैपलोंटिक जो पैटर्न होता है हैपलोंटिक पैटर्न में ध्यान रखना है कि इस पोरोफिटिक जनरेशन जो होती हो, सिंगल सेल जाइगोट ही रिप्रिजन करता केवल, और दूसरी बात, जाइगोट में मियोसिस होती, बहुत इंपोर्टेंट है, कहां मिलेगा, ज्यादा तर इलगी में मिलेगा, जैसे वालवाक्स, स्पाइरो गायरा और क्लेम आइड डिपलॉन्टिक पैतर्न पाया जाता है, अब इलगी में आपको ध्यान रखना है, इलगी में क्या ध्यान रखना है? कि जादा तर जो इलगी होते हैं, मोस्त इलगल जनरार है पलॉन्टिक, एक्टikes पॉली साइफोनी और केलप है और स्योकस डिपलॉन्टिक है, अधि कि दाइ बाद चीप बाद कि इनमें रैटिकुलेट विनिशन एटर ने अर्पेंटामेरस फ्लावर हो तो ऐसे मोनो कोड में ट्राइमेरस फ्लावर ओट ऑर पैलल विनेशन लीड में पाया जाता है, मेल सेक्ष औरगन को के या इस्टिमय सेक्ष और या पिस्टिल के नाम से जाना जाता है यहां पर और इंजियो स्पर्म की जो सबसे खास बात है वह डबल फर्टिलाइजेशन इन में पाया जाता है डबल फर्टिलाइजेशन फर्टिलाइजेशन के बाद ओव्यूल कनवर्ट हो जाते हैं सीड में और ओवरी जो होती है वो फ्रूट में डेवलफ हो लें देखिए एक पॉइंट जो NCRT के में चैप्टर में नहीं लिखा बहुत इंपोर्टेंट है डिपेंडिंग ओन टाइप ओफ पिगमेंट एंड टाइप ओफ स्टोर फूड इलगी को क्लासिफाई किया गया तीन क्लासेज में क्लोरोफाइसी फियोफाइसी और रोडोफ कि बात करें तो भायों की जो मेन प्लान बॉडी होती है वो गयमीट को प्रड्यूस करती है इसलिए उसे गयमीटो फाइट कहते हैं अगर हम जिमनो की बात करें बैटा तो जिमनो इस्पर्म को नेकड सीड़ेट प्लांट कहते हैं क्योंकि यहाँ पर जो ऑव्यूल है वह वाल से इंक्लोज नहीं होते हैं एंजियो स्पर्म की बात करें तो यहाँ पर जो मेल सेक्स ओर्गन इस्टेमेन और फीमेल सेक्स ओर्गन पिस्टिल है वो फ्लावर के अंदर बॉर्ण करते हैं हलो बड़ी इस ग्यान बाबा सीरीज में अज हम बात करने वालेज वे एक लास अगर प्रेजन है तो दो प्यश्टिन के बात करें स्थीरे यह इस सापों की बात करें हट ज्यादा रिटीन चेंबर का होता लेında फोर जंबर क्रोकोडाइल में होता है यह भी पोईकलो very cold breaker होते हैं इसनेक और लिजर्ट अपनी स्केल को इसकिन कास्ट के फॉर्म में रिमूव करते हैं फर्टलाइज़शन इंटर्नल होता है एक्जामपिल बहुत इंपॉर्टेंट है चिलोन को टर्टिल कहते है टेस्टुडो को ट्वार्टवाइस कहते है गरवली चिपली पॉज़शन इनेक याद करने है नाजा कोबरा पैंगारुस क्रेट और वाइपेरा वाइपर हो जाए तो एक्जामपिल पर थोगासा फोकस करेंगे यहाँ पर और कई सारे फिगर एंसीयार्टी में आपको दिये भी गए है तो यह फिगर भी आप थोड़ा दिहान रख सकते है आज हम वर्टीबरेटा के चौथे क्लास को डिसकस करेंगे एंफीबिया एंफीबिया की बात करें तो इनकी डूल लाइफ होती यानि पानी के अंदर भी रह सकते हैं और पानी के बाहर भी रह सकते हैं ज्यादा तर में दो प्याठ लिंब पाए जाते हैं लेकिन अगर हम एक्तियोफिस की बात करें लिंबिय उम्फीबिया इसमें लिंब नहीं पाए जाता है बोडिः डिविजबिल होती है हेड और ट्रंक में लेकिन कुछ member में tail पाई जाती है जैसे salamandra की बात करें इसमें tail आपको दिखाई दे रही यहाँ पर इसी तरह से अगर हमाई की बात करें तो eyelid होती है skin moist होती है और वहाँ पर scale नहीं पाई जाती है अब कि मचलियों में scale थे टिंपैनम येर को रिपरिजन करता है elementary canal urinary और reproductive tract एक common chamber में open करते हैं इसे cloaca कहते हैं respiration kill के दौरा, lung के दौरा, skin के दौरा हो सकता है हर three chamber का है two auricle और एक ventricle यहाँ पर पाया जाता है ये भी cold blooded है मचलियों की तरह, fertilization external होता है और development indirect नहीं larva पाया जाता है इसे मेठक का जो larva उसे tadpole कहा जाता है एक्जाम्पिल व्यूफो को toad कहते है, rana को frog कहते है, hyla को tree frog, salamenda, salamander ही होता है, ethiofis, limbless amphibia Hello buddies, आज की वीडियो में हम बात करेंगे proto-cordates के बारे में देखे, phylum-cordata को तीन सब-cordata में divide किया गया है, euro-cordata जिसको tunicata भी कहते हैं, euro-cordata और vertebrata, euro-cordata और cephalo-cordata को मिला के proto-cordate कहते हैं, जो exclusively marine होते हैं, इसमें euro-cordata जो होता है, इनमें notocord, given larva की tail में होता है, लेकिन cephalo-cordata में जो notocord होता है, हेट से tail region तक होता है, और पूरे life तक persist करता है, euro-cordata के एक्जामपल है, acedia, salpa और doligolum, cephalo-cordata में एक्जामपल है, branchiostroma जिसे amphioxus या lancelet भी कहा जाता है, तीसरा जो phylum है, तीसरा जो sub-phylum है, vertebrata, vertebrata की बात के होते हैं, इनमें notocord embryonic stage में होता है, जो adult stage में vertebral column से replace कर दिया जाता है, इनमें hurt होता है, जो two, three या four chamber का होता है, kidneys पाई जाते हैं, excretion के लिए, और इनमें paired appendages होते हैं, जो fins या limbs के form में होते हैं, आज यहाँ पर हम phylum arthropoda की बात करेंगे, इसे largest phylum कहा जाता है, इनमें chitinus exoskeleton होता है, body, head, thorax और abdomen में divide होती है, इनकी जो eyes होते हो simple या compound हो सकती है, status इस नाम के balancing organ है, malpies and tubule पाई जाती है, जो excretion में role play करती है, और example इनके बहुत जादा important है, जैसे यहाँ पर आपको गयात करना, economically important insect, जिसमें epies यानी honeybee आ जाएगा, bombics यानी silkworm आ जाएगा, और lacifer यानी lack insect आ जाएगा, vector की बात करेंगे, तो इसमें anophilis, quleks और ades ये तीनों mosquitoes है, gregarious pest में locusta यानी locust आ जाएगा, और living fossil में lemulus यानी king crab आ जाएगा, तो ये example बहुत बहुत important अच्छी तरी रखियेगा, respiration की अगर बात करें, तो इनमें gills, book gills, book lungs या tracheal system होता, जिससे ये respiration कर सकते हैं, साथ ही साथ इनमे development direct भी हो सकता है, और indirect भी हो सकता है, fertilization जादा तर internal होता है, Hello buddies, आज हम यहाँ पर segmentation के बारे में बात करने वाले हैं, segmentation की बात करें, तो true segmentation को metamerism का नाम दिया जाता है, और ये earthworm यानी enlida में आपको मिलेगा, लेकिन आपके neat में सवाल पूछा जा चुका है, कि true segmentation या metamerism की अगर बात करें, ये है तो enlida का character, लेकिन segmentation दो और फ structure है, rod like होता है, dorsal side में present होता है, और embryonic development के समय बनता है कुछ animal में, जिन animal में notochord पाया जाता है, उन्हें codate कहते हैं, और जिन में notochord नहीं पाया जाता है, उन्हें non-cordate कहते हैं, पूरी phera से लेके echinodermetra तक के सभी member को non-cordate कहते हैं, और codate के member को codates कहा जाता है Hello buddies, आज हम vertebrata के last class, 7th class, mammalia के बात करेंगी, mammalia का सबसे जो unique character है, वो memory gland का पाया जाना है, साथ इनकी जो skin होती है, skin पे hair पाया जाते हैं, ये भी इनका बहुत important feature है, जो आपको ध्यान रखना है, ठीक है, external area pin 9 में present होते हैं, different type के teeth पाया जाते हैं, जो में जिसे heterodon का जात होता है, homeo thermos, warm bladed होते हैं, जाला तर वीव पैरस होते हैं, लेकिन कुछ exception है, जैसे ornithor incos platypus, ये ओ भी पैरस है, बाकि सारे मिंबर इन में वीव पैरस होते हैं, इसे macropos kangaroo हो जाएगा, heropus flying fox होगा, camelos, camel, macaqa, monkey हो जाएगा, ratus rat, canis dog, phelis cat, eliphas, elephant, ikkos horse, elephant, common dolphin, belen और blue whale होगा, panthera, tigris, tiger और panthaleo, lamb, example काफी सारे आपको दिये गए हैं, इनको आप याद कर लेंगे, कुछ आपको पहले से पता, canis, phelis, panthera ये आपको पहले से पता, बाकि आप याद कर लीजेगे, हलो बडीज, आज हम यहाँ पर vertebrata के छटे class को डिसकस करेंगे, एवीज, इनने commonly bird कहते हैं, इनमें सबसे जो common feature है, वो feathers का पाया चाना है, ज्यादा तर bird उर सकती है, except flightless bird जैसे ostrich, ये नहीं उर सकती, क्योंकि इसका weight ज्यादा हो जाता है, इनमें beak पाये जाती है, इनके ये four limb होते हैं, वो wing में modify हो जाते हैं, जाती साथ इनकी जो skin है, वो dry होती है, इन पर gland नहीं पाये जाते हैं, except the oil gland जो base of tail पर present होती है, इसका endoskeleton पूरी तरीके से bone का बना होता है, और long bone जो होती होलो होती है, जिनमें air cavities होती है, इनके digestive system में दो additional chamber पाये जाते हैं, crop and gizzard कांकरोज की तरे और इनका हट पूरी तरीके से four chamber होता है, ये warm bladed यानि homeo thermic animal होते हैं, और air sac जो होते हैं बैटा, वो respiration करने में मदद करते हैं, ठीक, example के अगर बात करें तो कॉर्वस क्रो होगा, कोलंबा पिजन, सिटेकुला पैरट, इस्तुथियो औस्टिच, पावो अप्टरिनोर राइट पेंग्विन और नियो फ्रॉन वल्चर बात करें, तो यहां पर जो mesoderm होता है, वो scattered pouches के form में होता है, और platy helmet की बात करें, तो यहां पर silom absent होता है, तो इन्हें a silomate का नाम दिया जाता है, तो example बहुत important है, a silomate, platy helmet, pseudo silomate, esk helmet, और true silom आपको मिलेगा, anilida से लेके core data तक के सभी member में, इसी तरह segmentation की बात करें तो true segmentation को metamerism कहते हैं, और यह earthworm यानि anilida phylum में present होता है, वैसे segmentation anilida, arthropoda और core data तीन phylum में होता है, अब यहाँ पर basis of classification को देखें, तो सबसे पहले है, levels of organization, चार level organization के cellular level, tissue level, organ level and organ system level, cellular level का जो organization, वो sponges यानि porifera phylum में मिलेगा, tissue level का organization, जो serentrator और tenophora में आपको मिलेगा, organ level का organization आपको मिलेगा, platy helmet में, और जो organ system level का organization है, वो ask helmet से लेके core data तक के सभी member में आपको मिलेगा, यानि ask helmet, anilida, arthropod, mollusk हो गया, echinodermata की अगर आप बात करें, caudata की बात करें, hemicaudata की बात करें, इन सभी में organ system level का organization मिलेगा, Hello buddies, phylum tinofora की आज हम बात करने वाले हैं, इनको commonly sea walnut या calm jellies कहा जाता है, यह exclusively marine होते हैं, इनमें eight rose obsiliated calm plate पाई जाती, जो locomotion में मदद करती है, digestion, extracellular और intracellular दोनों तरह का होता है, इनकी जो सबसे important property है, वो है bioluminescence, बहुत important है, यहाँ पर आपको ध्यान रखना कि यह bisexual होते हैं, और इनमें reproduction keval sexual होता है, यह sexual नहीं होता है, fertilization external होता है, indirect development होता है, लारवल stage यहाँ पर पाई जाती है, दो example यहाँ पर है, pleurobrachia और दोसरा है टीनो प्लेना, और यहाँ पर जो pleurobrachia इसका figure भी आपको दिया गया है, यहाँ पर दो tentacle भी आपको दिखाई दे रहे हैं, जिनको NCRT ने लिखा नहीं, लेकिन आप इस figure से यहाँ पर इस बात को याद रख सकते हैं, Animal Kingdom में दो तरह के digestive system होते हैं, एक होता है complete digestive system, जिसमें single opening पाई जाती है, elementary canal में या digestive system में, जो mouth और anus दोनों का काम करती है, incomplete digestive system, platy, helmet में आपको दिया गया, NCRT में याद रखिएगा, अब complete digestive system की अगर बात करें, तो complete digestive system में दो opening पाई जाती हैं, एक mouth का तरह काम करती हैं, अब अगर circulatory system की बात की जाए, तो circulatory system भी दो तरह का होता है, एक open type का circulatory system, दूसरा close type का, open type का circulatory system है, यह आपको कहां पर मिलेगा, यह आपको मिलेगा, एक तो arthropoda phylum में, दूसरा mollusca में मिलेगा, और close type का circulatory system है, वो anilida में मिलेगा, और quadata में आपको मिलेगा, हलो बड़ीज, आज हम यहाँ पर phylum anilida को डिसकस करने वाले हैं, anilida की बात करें, तो यहाँ पर metameric segmentation पाया जाता है, इनकी body segment या metamers में divided होती है, इनमें longitudinal और circular muscle पाया जाती, जो locomotion में मदद करती है, aquatic anilida जैसे की neris की बात करें, इनमें parapodia पाया जाते हैं, जो swimming में मदद करते हैं, एनलिडा में close circulatory system पाया जाता है, इनमें nephredia पाया जाते हैं, जो osmo regulation और excretion में मदद करते हैं, इसी तरह से अगर हम बात करें, इनका जो neural system होता है, उनमें paired ganglia पाया जाते हैं, और double ventral nerve cord से वो connected होती है, नेरिस एक aquatic anilid है, जो daceous यानी unisexual होता है, जब कि earthwormon leeches की बात करें, तो ये monoseous nature की होती है, एक्जामपिल नेरिस, फेरिटिमा जिससे अर्थवर में केचुवा कहते हैं, और हिरुडेनिरिया जिससे blood sucking leech कहा जाता है, यहाँ पर figure भी आपको दिखाए गए है, नेरिस का figure है, और दूसरा blood sucking leech का, आज हम वर्टीबरेटा का पहला क्लास यहाँ पर डिसकस करेंगे, cyclostromata, cyclostromata को jawless vertebrate भी कहा जाता है, और इसके जितने भी member हैं, सब एक्टो पैरासाइट हैं, फिसस के ओपर, इन में जो gills slit होते हैं, बेटा 6-15 pair होते हैं, जो respiration में help करते हैं, cyclostrom में sucking और circular mouth होता है, ल vertebral column cartilaginous होता है, circulatory system close type का होता है, और इस cyclostrom marine होते हैं, लेकिन यह migrate करते हैं, spawning करने के लिए fresh water में, और spawning करने के कुछ समय के बाद इनकी death हो जाती है, और इनका लावरा metamorphosis करके वापस marine water एनी ocean में lot आता है, example की बात के तो petromyzon जिससे lamprey कहते हैं, और mixin जिसको hack fish कहते information तब मिलेगा जब ectoderm और endoderm पाया जाए, germ layer के form में, जैसे silentrata के बाद करें, यह diploblastik होता है, ectoderm और endoderm के बीच में silentrata में mesoglia नाम की layer पाया जाती है, लेकिन यहाँ पर mesoderm आपको नहीं मिलेगा, ठीक है, ectoderm और endoderm के बीच में mesoglia पाया जाएगी, अब ectoderm और endoderm के बीच में mesoderm नाम की layer पाया जाएगी, वहाँ पर हम कहेंगे, triploblastik organization आपको मिलेगा, तो triploblastik organization आप देख सकते हैं, triploblastik organization में तीसरी germ layer आ जाती है, mesoderm, ectoderm और endoderm के बीच में, और यह आपको मिलेगा, platy, helmin, से codata तक के सभी member में triploblastik organization आपको जबकि silentrata की बात करें, तो वहाँ पर diploblastik organization पाया जाता है, हलो बडीज, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सब फाइलम vertibreta के classification को, देखे, vertibreta के दो division बनाएगे, एक agnetha और दूसरा netho istromata, agnetha में jaw absent होते हैं, एक ही class है, इसमें jaw present होते हैं, इसमें दो super class बनाए अब जो पाइसे हैं, इन में दो class बनाएगे, कॉंडिक थी जिनने कार्टलेजनस फिस कहते हैं, और ऑस्टिक थी जिनने बोली फिस कहते हैं, टेट्रापोडा में चार class बनाएगे हैं, एमफीबिया, रेप्टीलिया, एवीज यानि पर्ड और मैमेलिया, तो इस तरीके से अगर आप देखें, तो नैथो इस्टोमेटा में टोटल आपको 6 class मिलेंगे, एगनेथा में एक class मिलेगा, वर्टीब्रेटा में टोटल आप देखो तो 7 classes हैं, और इन 7 class को 1 by 1 हम लोग यहां पर डिसकस करेंगे, पहला class साइक्लो इस्टोमेटा, दूसरा कॉंडिक थेज ह हो जाएगा, फिर आस्टिक थेज, एमफीबिया, रेप्टीलिया, बर्ड और मैमेलिया, आज हम यहां पर फाइलम मोलस्का की बात करेंगे, मोलस्का सेकेंड लार्जेस्ट एनिमल फाइलम है यहां पर, इनकी जो बाडी होती हो, कवर्ड होती, कैलकेरिया, शेल के दौरा, बौडी अन्सेगमेंटेड होती हो, डिवाइड होती हेड, मस्कुलर फोट और विशरल हम्प में, जो विशरल हम्प है, उसके उपर मैंटल पाया جाता है, मैंटल और हम्प के बीच में मैंटल कईविटी होती है, जिसमें फिदर लाइक गिल्स पाया जाते हैं, इनमें एं पाईला जिसे अपैल इसनल घोंग आप कहते हैं बिंग टाड़ा जिसे पर्लौइस्टर कहते हैं सीप्या कटल फिस रोलिंगो स्कृड होगा ऑक्टोप सेविल फिस आये क्पैलिraw fish आप्लाइस is ओर के जाते हैं डेंटेलिंगर को टसक सिल कहते हैं और चीटो प्लीूरा को जो की बहुत important point है यहाँ पर इनमें elementary canal complete होती है और इनमें muscular fairings पाया जाता है इनमें एक excretory tube भी पाई जाती है और excretory pore भी होता है इनमें male और female individual अलग-अलग होते हैं मतलब यह diceous होते हैं और ज्यादातर cases में जो female होती है वो लंबी होती है male की तुलना में fertilization internal and development direct भी हो सकता है और indirect भी हो सकता है एक्जामपिल की बात करें तो तीन एक्जामपिल यहाँ पर आपको याद करने हैं एक है ascaris जिसे round warm कहते हैं उच्रेयरिया जिसे file area warm कहते हैं इंकाईलोस्टोमा जिसे hook warm कहा जाता है और यहाँ पर अगर आप देखें तो figure भी दिया गया है यहाँ पर male ascaris और female ascaris आपको दिये गए है और female ascaris को आप देख सकते हैं इसका जो size जो male की तुलना में बड़ा है हलो बड़ीज आज हम बात करेंगे animal kingdom में symmetry के बारे में तीन तरह के symmetry NCRT में आपको दे गई है radial symmetry, bilateral symmetry और asymmetry asymmetry आपको मिलेगी sponges यानि periphera phylum में asymmetry पाई जाती है radial symmetry की बात करें तो यह मिलेगी silentrata phylum में, inophora phylum में और echinodermeta में लेकिन ध्यान रखिएगा, echinodermeta के larva में bilateral symmetry होती, adult में radial symmetry पाई जाती है अब bilateral symmetry की बात करें तो आप sponge छोड़ दीजी, यानि periphera, silentrata, tenophora, echinodermeta छोड़ दीए, बाकी सब जिगे bilateral symmetry आपको मिलेगी यहाँ पर जैसे anal लिखा हुआ, arthropod लिखा है, इनमें bilateral symmetry पाई जाएगी लेकिन ध्यान रखिएगा, echinodermeta में, larva में bilateral symmetry है और adult में radial symmetry पाई जाती है यह point बहुत बहुत important है तो आज हम phylum porifera यहाँ पर discuss करेंगे porifera के member को commonly sponges कहा जाता है यह generally marine होते हैं, यानि कुछ fresh water भी होते हैं इनमें सबसे जो important feature वो water transport system या canal system पाया जाता है और watering की body के अंदर आता है austia के दोरा एक central cavity की body में जिसे spongosil कहते हैं इसके अंदर पानी आने के बाद osculum नाम के structure के दोरा पानी body के बाहर जाता है इनमें coinocyte या collar नाम की cell होती जो बहुत important है यह spongosil और canals को line करती है digestion यहाँ पर intracellular यानि cell के अंदर होता है और इनमें जो skeleton होता है वो specule का या spongion fiber का बना होता है यह hermafrodite यानि bisexual होते हैं asexual reproduction fragmentation के दोरा होता है development indirect होता है यहाँ पर larval states present होती है और example की बात करें यहाँ पर तो तीन example आपको याद करने है saigon को skypha कहते हैं spongyla को fresh water response और spongyla को bath sponge hello buddies आज यहाँ पर हम phylum echino dermeta की बात करेंगे इन एनिमल में endoskeleton होता है calcareous orzical का बना हुआ यह सभी marine होते हैं all are marine ठीक है इसके लाबा यहाँ पर complete digestive system होता है जिसमें mouth, ventral side और एनस जो होती है वो dorsal side present होती है सबसे important feature यहाँ पर water vascular system होता है जो की locomotion में मदद करता है food को capture करने में transport of food और respiration में help करेगा excretory system इनमें नहीं पाया जाता है fertilization ज़्यादा तर external होता है यह important और इनमें free swimming लार्वा होता है example अगर आप देखें तो एस्टीरियस, starfish, echinus, c, archin, antidon जिसको c, lily कहते है कुकुमेरिया को c, cucumber का नाम दिया जाता है और ओफियूरा को brittle star का नाम दिया जाता है तो इकारडरमेटा बहुत important है यहाँ पर symmetry की बात करें तो symmetry यहाँ पर radial symmetry होती adult में लेकिन लार्वा में bilateral symmetry present होती है hello buddies, आज हम बात करेंगे phylum, salentrata या निडीरिया के बारे में इसके में बर जाता तर marine nature के होते है इनमें जो special feature है यह बेटा है यहाँ पर nidoblast या nidocyte पाई जाती है इनमें stinging capsule होता है जिसे nematocyst कहा जाता है जो nidoblast होती है यह encourage में, defense में और food को capture करने में मदद करती है इनमें जो cavity उसे gastro-vascular cavity कहा जाता है और इनका जो mouth होता हो hypostorm नाम के structure पे मिलता है digestion, extracellular और intracellular दोनों तरे का होता है corals में skeleton बना होता है calcium carbonate का nidarian में दो body form होती polyp and medusa जो polyp होता हो sysile and cylindrical होता medusa जो होता है वो umbrella से और free swimming होता है metagenesis आपको मिलेगा obelia में example के अगर बात करें तो phyclia, Portuguese man of war adamantia, c-anemone हो जाएगा penatula, c-pan, gorgonia, c-pan और mendrina, brain coral hello buddies, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं phylum platy helminth के बारे में platy helminth को commonly flatworm कहा जाता है यह ज़्यादा तर endo parasite होते है flatworm की बात करें तो जो parasitic form होते हैं उनमें hook और सकर पाये जाते हैं कुछ यहाँ पर ऐसे भी form होते हैं जो nutrient को सीधे body surface absorb करते हैं इनमें flame से लिया solenocyte या proto nephedia पाये जाते हैं जो asmo regulation और excretion में role play करते हैं success की बात करें तो separate नहीं होते हैं यानि bisexual होते हैं fertilization internal और development many larval stages के थ्रू होता कई larval stages होती है planaria की बात करें तो इसमें high regeneration capacity होती है जो की true regeneration है दो example और याद करने है planaria के लावा tiniya को commonly tap home कहते हैं और fasciola को liver fluk कहा जाते हैं इनके figure भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं यह आपको tiniya दिखाये गया और यह आपको यहाँ पर liver fluk दिखाये गया है hello buddies आज यहाँ पर हम phylum hemicodata की बात करेंगे hemicodata को पहले सब phylum माना जाता था और quadata के अंदर रखा गया था लेकिन बाद में इसको separate phylum बना दिया गया नॉन-cordata के अंदर hemicodate में rudimentary structure होता collar region में जिससे स्टोमो-cord कहते हैं यह notocord की तरे लगता था इसलिए इसको quadata में पहले रखा गया था अब यहाँ पर worm like marine animals होते हैं इनकी जो body होती हुँ तीन पार्ट में डिवाइट होती proboscis, collar और trunk में circulatory system open type का होता respiration गिल के थुरू होता है excretion proboscis gland से होता है यह important है fertilization external होता है यह भी important development indirect यानि लार्वा पाया जाता है और यह जो collar reason इसी collar reason के अंदर यहाँ पर stromocord आया जाता है यह जो आपको दिखाई दे रहा है इसी को scientist पहले notocord समझ बैठे थे हलो बड़ीज आज हम यहाँ पर vertebrata के second class को discuss करेंगे conductors, conductors की बात के हैं तो यह marine animal होते हैं इनमें cartilaginous endoskeleton होता है इनका जो mouth होता है